नमस्कार दोस्तों आज मैं आपको कोरिया की एक बहुत ही पॉपिलर अर्बन लेजंड के बारे में बताने जा रहा हूँ जिसका नाम है दाइलिवेटर मॉडरर इस कहानी की शुरूआत होती है जब हरुको नाम की एक लड़की कोरिया की एक जानी मानी इटमीशन लेती है वो बहुत ही मेहनती लड़की थी और पढ़ाई में बहुत ही अच्छी थी एक रात वो काफी देर तक अपनी उनिवस्टी की लाइबरेरी में पढ़ाई कर रही थी इसी कारण उसे घर जाने में काफी देर हो गई वो करीब रात के साधे बारा बचे अपनी बिल्डिंग में पहुंची वो 14th फ्लोर में रहती थी इसी लिए वैलिवेटर यानि लिफ्ट का वेट करने लगी थोड़ी देर में लिफ्ट आ गई और उसने 14th फ्लोर की बटन दबाई उस लिफ्ट के गेट्स बंदी होने वाले थे कि तभी एक आदमी भागता हुआ आया और उस लिफ्ट में चड़ गया वो आदमी देखने में बहुत हैंसम था और उसने स्माइल करते हुए हरुको से बात करना शुरू कर दिया और बताया कि वो तेरवे फ्लोर पर रहता है हरुको उसी के बारे में ही सोच रही थी और काफी देर तक सब नॉर्मल था पर जैसे ही वो लिफ्ट तेरवे फ्लोर पर पहुँची वो आदमी बहुत ही अजीब धंग से हसने लगा और उसने अपने बैग में से एक चाकू निकाला और कहने लगा कि मैं तुमसे उपर मिलता हूँ और वो लिफ्ट से बाहर भाग कर सीडियों के जरिये उपर के फ्लोर पर जाने लगा हरू को बहुत डर गई थी और उसने लिफ्ट को रोकने की कोशिश की पर क्योंकि वो अल्रेडी 14th फ्लोर का बटन दबा चुकी थी लिफ्ट अब उस फ्लोर पर जा कर ही रुकने वाली थी हरू को जोर जोर से रो रही थी और उसने सब बटन दबा कर लिफ्ट को रोकने की कोशिश की पर कुछ नहीं हुआ और लिफ्ट 14th फ्लोर पर पहुँच गई और जैसी लिफ्ट का गेट खुला वो आदमी वहीं सामने खड़ा हुआ था और उसके हाथ में बड़ा सा चाकू भी था और उसने उसी चाकू से हरू को की हत्या कर दी अगले दिन बिल्डिंग की लोगो को हरू को की लाश लिफ्ट में ही पड़ी मिली और उसके बाद से ही डैलिवेटर मर्डर के वारे में थियोरिस बनना शुरू हो गई लोगों के मुताबिक वो किसी सीरियल किलर का भूत है जिसने मरने के बाद भी लोगों को मारना बंद नहीं किया ऐसा इसलिए माना जा रहा था क्योंकि उस बिल्डिंग की सिक्योर्टी कैमरा में भी वो आदमी कहीं दिखाई नहीं दे रहा था और उस आदमी को धूडने की बहुत कोशिश की गई और उसका कुछ पता नहीं चला ऐसा माना जाता है कि तभी से लिफ्ट्स में एमर्जेंसि स्टॉप बटन लगाये जाने लगा ताकि लिफ्ट को जरूरत पढ़ने पर रोका जा सके क्योंकि उस दिन अगर उस लिफ्ट में स्टॉप बटन होता तो शायद हरूको की जान बच सकती थी तो दोस्तों ये थी डैलिवेटर मर्डरर के अर्बन लेजंड की डिटेल कहानी आपको इस वीडियो कैसी लगी नीचे कमेंट्स में जरूर बताइए इस वीडियो को लाइक और शेर करना बिल्कुल न भूले और ऐसे ओर वीडियो के लिए चैनल को सब्सक्राइब भी कलेजी धन्यवाद